C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है Kaksha-7 की Ganit की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। अध्याय बारह। Beejiya Vyanjak. पृष्ठ दो सौ पैंतालीस। बारह दशमलव एक। भूमिका। हम x जमा तीन, y घटा पाँच, चार एक्स जमा पाँच, दस वाई घटा पाँच इत्यादि जैसे सरल बीजीय व्यंजकों से परिचित हो चुके हैं। Kaksha-6 में हमने देखा था कि ये Vyanjak किस प्रकार पहेलियों और समस्याओं को एक सुव्यवस्थित प्रकार से प्रस्तुत करने में सहायक होते हैं। हम सरल समीकरणों वाले अध्याय में भी व्यंजकों के अनेक उदाहरणों को देख चुके हैं। बीजगणित में व्यंजकों यानी एक्सप्रेशंस को एक केंद्रीय अवधारणा माना जाता है। यह अध्याय बीजीय व्यंजकों से संबद्ध होगा। जब आप इस अध्याय को पढ़ लेंगे तो आपको ज्ञात हो जाएगा कि Beejiya Vyanjak किस प्रकार बनते हैं, इन्हें किस प्रकार संयोजित किया यानी मिलाया जाता है, इनके मान हम कैसे ज्ञात कर सकते हैं तथा इनका किस प्रकार उपयोग किया जा सकता है। बारह दशमलव दो Vyanjak किस प्रकार बनते हैं। अब हम भली भांति जानते हैं कि एक char यानी वेरिएबल क्या होता है। हम चरों को व्यक्त करने के लिए अक्षरों x, y, l, m इत्यादि का प्रयोग करते हैं। एक char के विभिन्न मान हो सकते हैं। इसका मान निश्चित नहीं होता है। इसके दूसरी ओर Achar यानी कांस्टेंट का एक निश्चित मान होता है। अचरों के उदाहरण चार, सौ, माइनस सत्रह इत्यादि हैं। हम चरों और अचरों को संयोजित करके बीजीय व्यंजकों को बनाते हैं। इसके लिए हम योग, Vyavakalan, गुणन और विभाजन की संक्रियाओं का प्रयोग करते हैं। हम चार एक्स जमा पाँच, दस वाई घटा बीस जैसे व्यंजकों को पहले ही देख चुके हैं।
Vyanjak चार एक्स जमा पाँच एक्स चर के प्रयोग से बना है, जिसमें पहले चर x को Achar चार से गुणा करके और फिर इस गुणनफल में Achar पाँच जोड़कर प्राप्त किया जाता है। इसी प्रकार दस वाई घटा बीस पहले चर y को Achar दस से गुणा करके और फिर इस गुणनफल में से बीस घटाकर प्राप्त किया जाता है। उपरोक्त Vyanjak चरों और अचरों को संयोजित करके प्राप्त किए गए थे। हम व्यंजकों को चरों को स्वयं उन चरों से अथवा अन्य चरों से संयोजित करके भी प्राप्त कर सकते हैं। पृष्ठ 246। देखिए कि निम्नलिखित Vyanjak किस प्रकार प्राप्त किए जाते हैं। X वर्ग, दो वाई वर्ग, तीन एक्स वर्ग, माइनस पाँच, एक्स वाई, चार एक्स वाई जमा सात। एक। Vyanjak x वर्ग चर x को स्वयं x से गुणा करके प्राप्त किया जाता है, अर्थात x गुणा x बराबर x वर्ग है। जिस प्रकार चार गुणा चार बराबर चार वर्ग लिखा जाता है, उसी प्रकार हम x गुणा x बराबर x वर्ग लिखते हैं। इसे सामान्यतः x का वर्ग यानी x स्क्वायर्ड पढ़ा जाता है। बाद में जब आप घातांक और घात वाले अध्याय का अध्ययन करेंगे, तब आप अनुभव करेंगे कि x वर्ग को x के ऊपर घात दो भी पढ़ा जा सकता है। इसी प्रकार हम लिख सकते हैं x गुणा x गुणा x बराबर x घन। सामान्यतः x घन को x का घन यानी x क्यूब्ड पढ़ा जाता है। बाद में आप यह अनुभव करेंगे कि x घन को x के ऊपर घात तीन भी पढ़ा जा सकता है। X, x वर्ग, x घन इत्यादि में से प्रत्येक x से प्राप्त एक Beejiya Vyanjak है।
दो, Vyanjak दो वाई वर्ग को y से इस प्रकार प्राप्त किया जाता है। दो वाई वर्ग बराबर दो गुणा y गुणा y। यहाँ हम y को y से गुणा करके y वर्ग प्राप्त करते हैं और फिर इस गुणनफल y वर्ग को दो से गुणा करते हैं। तीन। तीन एक्स वर्ग घटा पाँच में हम पहले x वर्ग प्राप्त करते हैं और फिर उसे तीन से गुणा करके तीन एक्स वर्ग प्राप्त करते हैं। अंत में तीन एक्स वर्ग घटा पाँच पर पहुंचने के लिए हम तीन एक्स वर्ग में से पाँच को घटाते हैं। चार। एक्स वाई में हम char x को एक अन्य char y से गुणा करते हैं। इस प्रकार x गुणा y बराबर xy। पाँच। चार एक्स वाई जमा सात में हम पहले xy प्राप्त करते हैं, उसे चार से गुणा करके चार एक्स वाई प्राप्त करते हैं और फिर दिया हुआ Vyanjak प्राप्त करने के लिए चार एक्स वाई में सात जोड़ते हैं। प्रयास कीजिए। बताइए कि निम्नलिखित Vyanjak किस प्रकार प्राप्त किए जाते हैं। सात एक्स वाई जमा पाँच, एक्स वर्ग वाई, चार एक्स वर्ग घटा पाँच एक्स। बारह दशमलव तीन। एक Vyanjak के पद। अभी तक ऊपर हमने पढ़ा है कि Vyanjak किस प्रकार बनाए जाते हैं। अब हम उसे एक सुव्यवस्थित रूप में रखेंगे। इस कार्य के लिए हमें यह जानने की आवश्यकता है कि एक Vyanjak के पद यानी टर्म्स और उनके Gunankhand यानी फैक्टर्स क्या होते हैं, अर्थात उनके अर्थ क्या हैं। Vyanjak चार एक्स जमा पाँच पर विचार कीजिए। इस Vyanjak को बनाने के लिए पहले हमने अलग से चार और x का गुणा करके चार एक्स बनाया था और फिर इसमें पाँच जोड़ दिया था।
इसी प्रकार Vyanjak तीन एक्स वर्ग जमा सात वाई पर विचार कीजिए। यहाँ हमने पहले अलग से तीन एक्स और x का गुणा करके तीन एक्स वर्ग बनाया था। फिर हमने अलग से सात और y का गुणा करके सात वाई बनाया था। तीन एक्स वर्ग और सात वाई बनाने के बाद हमने दिया हुआ Vyanjak प्राप्त करने के लिए इनको जोड़ दिया था। आप पाएंगे कि हम जितने भी व्यंजकों पर कार्य करते हैं, वे सभी इसी रूप में देखे जा सकते हैं। इनके भाग होते हैं जो अलग से बनाए जाते हैं और फिर जोड़ दिए जाते हैं। व्यंजकों के इस प्रकार के भाग जो पहले अलग से बनाए जाते हैं और फिर जोड़ दिए जाते हैं, इस Vyanjak के पद कहलाते हैं। Vyanjak चार एक्स वर्ग घटा तीन एक्स वाई को देखिए। हम कहते हैं कि इसके दो पद चार एक्स वर्ग और माइनस तीन एक्स वाई हैं। पद चार एक्स वर्ग चार एक्स और x का गुणनफल है तथा पद माइनस तीन एक्स वाई माइनस तीन एक्स और y का गुणनफल है। पृष्ठ दो सौ सैंतालीस। व्यंजकों को बनाने के लिए पदों को जोड़ा जाता है। जिस प्रकार Vyanjak चार एक्स जमा पाँच को बनाने के लिए चार एक्स और पाँच को जोड़ा जाता है, उसी प्रकार Vyanjak चार एक्स वर्ग घटा तीन एक्स वाई को बनाने के लिए चार एक्स वर्ग और माइनस तीन एक्स वाई को जोड़ा जाता है। इसका कारण चार एक्स वर्ग जमा माइनस तीन एक्स वाई बराबर चार एक्स वर्ग घटा माइनस तीन एक्स वाई होता है। ध्यान दीजिए कि पद में ऋण यानी माइनस चिन्ह सम्मिलित होता है। Vyanjak चार एक्स वर्ग घटा तीन एक्स वाई में हमने पद को तीन एक्स वाई न लेकर माइनस तीन एक्स वाई लिया था।
इसलिए हमें यह कहने की आवश्यकता नहीं है कि एक Vyanjak को बनाने के लिए पदों को जोड़ा या घटाया जाता है। इसके लिए केवल यह कहना ही पर्याप्त है कि पदों को जोड़ा जाता है। एक पद के Gunankhand. हमने ऊपर देखा था कि Vyanjak 4x वर्ग घटा 3xy के दो पद 4x वर्ग और माइनस तीन एक्स वाई हैं। पद 4x वर्ग 4 x और x का गुणनफल है। हम कहते हैं कि 4 x और x पद 4x वर्ग के Gunankhand यानी फैक्टर्स हैं। एक पद अपने गुणनखंडों का एक गुणनफल होता है। पद माइनस तीन एक्स वाई गुणनखंडों माइनस तीन एक्स और वाई का एक गुणनफल है। हम एक Vyanjak के पदों तथा पदों के गुणनखंडों को एक सुविधाजनक और आकर्षक प्रकार से एक Vyanjak पेड़ आरेख यानी ट्री डायग्राम द्वारा निरूपित कर सकते हैं। Vyanjak 4x वर्ग घटा 3xy का पेड़ संलग्न आकृति में दर्शाया गया है। Vyanjak 4x वर्ग घटा 3xy पद 4x वर्ग घटा 3xy 4x वर्ग Gunankhand चार एक्स एक्स माइनस तीन एक्स वाई Gunankhand माइनस तीन एक्स वाई। ध्यान दीजिए कि पेड़ आरेख में हमने Gunankhand के लिए बिंदुकित रेखाओं का प्रयोग किया तथा पदों के लिए सतत रेखाओं का प्रयोग किया है। यह इनके मिश्रित न होने के लिए किया गया है। आइए Vyanjak पाँच एक्स वाई जमा दस का पेड़ आरेख खींचें। Gunankhand ऐसे लिखे जाएं कि जिनके आगे Gunankhand न हो सके। इस प्रकार हम पाँच एक्स वाई को पाँच गुणा एक्स वाई के रूप में नहीं लिखते हैं, क्योंकि एक्स वाई के आगे और भी Gunankhand हो सकते हैं।
इसी प्रकार यदि x घन एक पद होता तो इसे x गुणा x वर्ग न लिखकर x गुणा x गुणा x लिखा जाए। साथ ही याद रखिए, एक को अलग से Gunankhand नहीं लिया जाता है। Vyanjak पाँच एक्स वाई जमा दस, पद पाँच एक्स वाई दस, Gunankhand पाँच एक्स वाई। प्रयास कीजिए। एक, निम्नलिखित व्यंजकों में कौन-कौन से पद हैं? दर्शाइए कि ये Vyanjak कैसे बनाए जाते हैं। प्रत्येक Vyanjak के लिए एक पेड़ आरेख भी खींचिए। आठ वाई जमा तीन एक्स वर्ग, सात एम एन घटा चार, दो एक्स वर्ग वाई, दो। ऐसे तीन Vyanjak लिखिए जिनमें से प्रत्येक में चार पद हों। पृष्ठ 248। Gunank. हम एक पद को उसके गुणनखंडों के एक गुणनफल के रूप में लिखना सीख चुके हैं। इनमें से एक Gunankhand संख्यात्मक यानी न्यूमेरिकल हो सकता है तथा अन्य बीजीय यानी अलजेब्रिक हो सकते हैं, अर्थात इनमें चर होते हैं। इस संख्यात्मक Gunankhand को पद का संख्यात्मक Gunank यानी न्यूमेरिकल कोएफिशिएंट या केवल Gunank कहते हैं। इसे शेष पद, जो स्पष्टतः बीजीय गुणनखंडों का गुणनफल है, का Gunank भी कहते हैं। इस प्रकार पद पाँच एक्स वाई में एक्स वाई का Gunank पाँच है। इसी प्रकार पद दस एक्स वाई जेड में एक्स वाई जेड का Gunank दस है तथा पद माइनस सात एक्स वर्ग वाई वर्ग में एक्स वर्ग वाई वर्ग का Gunank माइनस सात है। जब किसी पद का Gunank प्लस एक होता है, प्रायः उसे लिखते समय छोड़ दिया जाता है। उदाहरणार्थ, एक एक्स को x लिखा जाता है, एक एक्स वर्ग वाई वर्ग को एक्स वर्ग वाई वर्ग लिखा जाता है, इत्यादि। साथ ही Gunank माइनस एक को केवल ऋण चिन्ह यानी माइनस से दर्शाया जाता है।
इस प्रकार माइनस एक एक्स को माइनस एक्स लिखा जाता है। माइनस एक एक्स वर्ग वाई वर्ग को माइनस एक्स वर्ग वाई वर्ग लिखा जाता है, इत्यादि। कभी-कभी शब्द Gunank का प्रयोग एक अधिक व्यापक रूप में प्रयोग किया जाता है। इस रूप में हम कहते हैं कि पद पाँच एक्स वाई में एक्स वाई का Gunank पाँच है, पाँच वाई का Gunank एक्स है तथा पाँच एक्स का Gunank वाई है। दस एक्स वाई वर्ग में एक्स वाई वर्ग का Gunank दस है, दस वाई वर्ग का Gunank एक्स है तथा दस एक्स का Gunank वाई वर्ग है। इस प्रकार इसे अधिक व्यापक रूप में Gunank एक संख्यात्मक Gunankhand हो सकता है या एक बीजीय Gunankhand हो सकता है या दो या अधिक गुणनखंडों का गुणनफल भी हो सकता है। इसे शेष गुणनखंडों के गुणनफल का Gunank कहा जाता है। प्रयास कीजिए। निम्नलिखित व्यंजकों के पदों के गुणांकों की पहचान कीजिए। चार एक्स घटा तीन वाई, ए जमा बी जमा पाँच, दो वाई जमा पाँच, दो एक्स वाई। उदाहरण एक। निम्नलिखित व्यंजकों में वे पद छांटिए जो Achar नहीं हैं, उनके संख्यात्मक Gunank भी लिखिए। एक्स वाई जमा चार, तेरह घटा वाई वर्ग, तेरह घटा वाई जमा पाँच वाई वर्ग, चार पी वर्ग क्यू घटा तीन पी क्यू वर्ग जमा पाँच। हल। क्रम संख्या, Vyanjak, पद जो Achar नहीं है, संख्यात्मक Gunank. एक, एक्स वाई जमा चार, एक्स वाई एक, दो, तेरह घटा वाई वर्ग माइनस वाई वर्ग माइनस एक, तीन, तेरह घटा वाई जमा पाँच वाई वर्ग माइनस वाई पाँच वाई वर्ग माइनस एक पाँच।
चार। चार पी वर्ग क्यू घटा तीन पी क्यू वर्ग जमा पाँच। चार पी वर्ग क्यू माइनस तीन पी क्यू वर्ग। चार माइनस तीन। पृष्ठ दो सौ उनचास। उदाहरण दो। ए। निम्नलिखित व्यंजकों में x के क्या Gunank हैं? चार एक्स घटा तीन वाई, आठ घटा x जमा y, y वर्ग x घटा y, दो z घटा पाँच एक्स जेड। बी। निम्नलिखित व्यंजकों में y के क्या Gunank हैं? चार एक्स घटा तीन वाई, आठ जमा वाई जेड, वाई जेड वर्ग जमा पाँच, एम वाई जमा एम। हल। ए। प्रत्येक Vyanjak में हम Gunankhand x वाले पद को देखते हैं। उस पद का शेष भाग x का वांछित Gunank होगा। क्रम संख्या, Vyanjak, Gunankhand x वाला पद, x का Gunank. एक, चार एक्स घटा तीन वाई, चार एक्स, चार। दो, आठ घटा x जमा y, माइनस एक्स, माइनस एक। तीन, y वर्ग x घटा y, y वर्ग x, y वर्ग। चार, दो z घटा पाँच एक्स जेड, माइनस पाँच एक्स जेड, माइनस पाँच जेड। बी। इसकी विधि उपरोक्त ए की विधि जैसी ही है। क्रम संख्या, Vyanjak, Gunankhand y वाला पद, y का Gunank. एक, चार एक्स घटा तीन वाई, माइनस तीन वाई, माइनस तीन। दो, आठ जमा y z, y z, z. तीन, वाई जेड वर्ग जमा पाँच, वाई जेड वर्ग, जेड वर्ग। चार, एम वाई जमा एम, एम वाई, एम।
अभी आप सुन रहे थे Kaksha-7 की Ganit की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। कार्यक्रम समन्वयक डॉक्टर राजेश कुमार निमेश, वाचन स्वर गौरव मारवा, तकनीकी समन्वयक बटिलैंग लिंगडो, तकनीकी सहायक मयंक कुमार, निर्माण सहयोग सौम्या मलिक, निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति CIET NCERT नई दिल्ली, भारत।